दोस्तों, ये fnirsi कंपनी का USB fast charge tester है, जिसका मॉडल नंबर है FNB58। आज मैं आपको इसमें सॉफ्टवेयर को फ्लैश करना बताऊंगा, किस तरीके से इसमें सॉफ्टवेयर डाला जाता है, यानी कि इसको अपग्रेड किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, नए नए वर्जन्स इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आते रहते हैं, आप इसमें अपडेट कर सकते हैं। इस Device का काम किसी भी चार्जर को टेस्ट करना रहता है। वैसे इसका कई काम है, बट इसका जो मेन काम है फास्ट चार्जर टेस्ट। वैसे एक काम इसका ये भी है कि आप जितने भी मार्केट में आपको चार्जर मिलते हैं उनमें आपको fast, super fast, super VOOC, कई फ्लैश चार्ज लिखा रहता है, ठीक है। तो क्या वो आ, जैसे उसमें लिखा है, क्या वो वाकई में वो परफॉर्मेंस देते हैं या फिर ऐसे ही लिखा रहता है? हालांकि जो ओरिजिनल Mobile Charger होते हैं उसमें तो लिखा रहता है, तो ओरिजिनल होते भी हैं, बट जो मार्केट में लोकल बिकते हैं आपको फास्ट चार्जर के नाम पे ठगा जाता है। तो आप इस Device के थ्रू उसके चार्जर को के फास्ट है या फिर नहीं, इसको टेस्ट कर सकते हैं। कैसे करते हैं अभी एक छोटा सा डेमो दे दूंगा, लेकिन इसका फुल वीडियो देखने के लिए आप मेरी पहले वाली वीडियो देख सकते हैं, उसको मैं इसके कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैं सिर्फ आप, आपको इसको सॉफ्टवेयर फ्लैश करना बताऊंगा क्योंकि काफ़ी डिमांड पहले से हो रही थी, ठीक है। मैं सिर्फ एक डेमो दे देता हूँ अभी किस तरीके से चार्जर को टेस्ट करता है। छोटा सा Device है और बिल्कुल ब्रांडेड Device है और इसके से कई सारे काम हैं मोबाइल रिपेयरिंग में। वैसे तो ये वाट और एम्पियर सब कुछ बताता है, इससे मोबाइल रिपेयरिंग में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। वो तो आगे वीडियो बनाता रहूँगा। इसको जिस चार्जर को आपने टेस्ट करना रहेगा इस तरीके से आप उसमें कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर इसमें हम कनेक्ट करते हैं तो ये ऑन हो जाता है। अब यहाँ पर हमने चेक करना है, तो जैसे इसमें सुपर वूक लिखा है, क्या ये सुपर वूक है, उसको चेक करने के लिए हम फास्ट चार्ज ऑप्शन में जाएंगे। ये कर्सर को हम इधर उधर करेंगे, ये तो ऑप्शन इधर उधर होंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ पर वोल्टेज बताता है, एम्पियर बताता है, वाट। एम्पियर वाट तब बताएगा जब यहाँ से हम आउटपुट देंगे किसी मोबाइल के लिए। अभी सिर्फ वोल्टेज बताएगा, बाकी डिटेल से यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और भी इसमें एक ऑप्शन दिया गया है, ग्राफ इसका मिल जाएगा। और इस तरीके से हम कर्सर को इधर करके इस ऑप्शन में आ जाते हैं। अब हम फास्ट चार्जर पे चलेंगे। इस तरीके से इसको एक बार प्रेस करके बीच में दबाएंगे तो ओके होता है, तो एक बार और ओके करेंगे। इसने वार्निंग दी है, जब आप इसको चेक कर रहे हो तब आपका आउटपुट में कुछ भी लगा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर आप आउटपुट में लगाए तो उसको हटा लें, ठीक है। तो उसको हम एक बार क्लिक करते हैं और ऑटोमेटिक डिटेक्शन में जाएंगे। तो यहाँ पर ये डिटेक्ट करेगा इस चार्जर को कि ये चार्जर क्या सपोर्ट कर रहा है। जिसमें आपको ग्रीन कलर का मार्क दिखेगा वो ये चार्जर सपोर्ट करता है। ये डी सी फाइव वोल्ट डेढ़ एम्पियर को सपोर्ट करता है परफेक्टली। अभी हम हाँ वूक चार्जिंग को ये सपोर्ट कर रहा है, सुपर वूक सपोर्ट कर रहा है, सुपर वूक दस वोल्ट। हालांकि इसमें सुपर वूक ऑलरेडी लिखा है, तो परफेक्टली ये सही काम अपना कर रहा है। अब हम इसको फिनिश करते हैं। अब इसमें हम सॉफ्टवेयर को फ्लैश करना आपको बताएंगे बिल्कुल डिटेल से। चलिए, सबसे पहले हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आपको डिटेल से बताएंगे कि सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड कहाँ से करना है। आप सबसे पहले गूगल या फिर कोई भी अपना क्रोम ब्राउज़र ले लीजिए, उसमें आपने fnirsi करके आपने सर्च करना है जो आपके यूएसबी चार्जर पे लिखा हुआ है। उसके बाद उनकी ऑफिशियल ये वेबसाइट आ जाएगी, उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा क्योंकि इंटरनेट का भी थोड़ा सा इशू चल रहा है, वेट करते हैं। फाइनली पेज ओपन हो ही चुका है। देखिए अब यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है। आप माउस के कर्सर को फॉलो कीजिए। ये देखिए सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे कर्सर आप ले आएँ, नीचे आपको बहुत सारे ना सॉफ्टवेयर्स इसके firmwares अलग अलग मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट में जो नया वर्जन है उसमें मैंने क्लिक करा और वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। ये इसके बाद हम टूल को डाउनलोड करेंगे। ये तो सॉफ्टवेयर हो गया। टूल थोड़ा सा नीचे आप जाएँ, यहाँ पर इस टूल के मदद से हमने इसको फ्लैश करना है। तो fnirsi U S B P C software को हमने यहाँ पर डालना है। टूल और सॉफ्टवेयर दोनों यहाँ पर डाउनलोड हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे, दोनों को दोनों को एक्सट्रैक्ट करेंगे। ये हो चुका है और ये ऑलरेडी मैंने एक्सट्रैक्ट किया हुआ है। अब हमारे पास टूल और सॉफ्टवेयर दोनों पड़े हैं। अब टूल वाले फोल्डर को ओपन करेंगे, यानी कि यूएसबी मीटर वाले फोल्डर को। इसमें हमारा एप्लीकेशन मिल जाएगी जिसके थ्रू हम फ्लैश करेंगे। सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पर यूएसबी मीटर एप्लीकेशन मिलता है, इसको हम क्लिक करते हैं। अभी हमारा यूएसबी कनेक्टेड नहीं है तो ऐसे ब्लैंक स्क्रीन आ रही है। अब इसको कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट करने के लिए आप डाटा केबल को पीसी वाले उसमें कनेक्ट करेंगे। उसके बाद ये बीच वाले बटन को देर तक प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद मतलब प्रेस कर, करके ही रखना है, छोड़ना नहीं है। बस आप इसको कंप्यूटर के साथ इंसर्ट करेंगे तो ये बूट लोडर मोड पे चला जाएगा। अब ये रेडी है आपके सॉफ्टवेयर को एक्सेप्ट करने के लिए। बस ये ऑप्शन बना हुआ आएगा, बीच वाले बटन को प्रेस करके रखना है तब जाके। अब इस तरीके से ये पूरा बना हुआ आ गया। अब यहाँ पर आपको देखिए इसमें वर्जन वगैरह सब कुछ मिल जाएगा आपको लिखा हुआ। अब यहाँ पर आपने सिस्टम में जाना है, देखिए कर्सर को फॉलो कीजिए, सिस्टम पे जाना है और सिस्टम में जाने का सबसे नीचे आप देखिए, ये देखिएगा ये सॉफ्टवेयर flashing के लिए तैयार है। प्लीज़ चूज़ अ firmware. हमने जो डाउनलोड करा था ना firmware, उसको हमने कंप्यूटर से चूज़ करना है। ये फोल्डर पे जाएंगे और जहाँ पर भी वो आपका पड़ा है वहाँ पर उसको जो ये तो नहीं है, ये पुराना वाला था। और यहाँ पर देखिए जो भी फोल्डर था F N B sixty seven वाला, ये वाला, ठीक है, इसमें हम क्लिक करके इस वाली फाइल को हम चूज करेंगे। अब ये बिल्कुल रेडी है और ये तैयार हो चुका है। देखिए अब वेट करते हैं। अब मैं चलता हूँ उसको मेन स्क्रीन पे। तो यहाँ पर देखिए कुछ कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी किया है और कुछ कुछ आपको कैमरा की आ, मैं दिखा रहा हूँ बार बार।
तो यहाँ पर ये flashing हो रहा है, मे बी पाँच मिनट लग जाता है इस पर और तीन सौ के बी के आसपास की फाइल, तीन सौ चौहत्तर के बी के आसपास की फ़ाइल होती है। और बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको बताया है, एक एक स्टेप फॉलो करवाया है सॉफ्टवेयर डाउनलोडिंग से लेके आपको टूल तक, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना। अभी देखिए नाइन्टी एट परसेंट हो चुका है, ninety nine sorry ninety nine percent हो चुका है, हंड्रेड परसेंट हो चुका है और फ्लैश होने के बाद ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। आप इसके वर्जन को अबाउट में जाके चेक कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका बताया है। और अब यहाँ पर मैं आपको एक बार अबाउट में चेक करवा भी देता हूँ, एक सेकेंड। यहाँ पर flashing करते समय आपका यूएसबी पीसी वाले आ, उसमें पोर्ट में लगा होना चाहिए, ठीक है। सेटिंग में जाएंगे और अबाउट में जाने के बाद इसमें क्लिक करेंगे, सॉरी क्लिक ऑलरेडी हो चुका है, तो ये देखिए सिक्सटी वन वर्जन हो चुका है। बाकी इसमें डिटेल से आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन में बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना और प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर करना। ये दोनों फोल्डर आप नाम याद कर लो और जूम करके दिखा दिया। चलिए टेक केयर, ख्याल रखिए।